Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 20 अप्रैल तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत एक साल तक जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी एग्ज़ाम हो, SSC, बैंकिंग, रेलवेज़ या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्ज़ाम्स के लिए हमारे PDF कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स संबंधित तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, in which city is Apple's first retail store is located? Apple का पहला रिटेल स्टोर किस शहर में स्थित है? ऑप्शन है आपके सामने मुंबई, चेन्नई, बेंगलुरु या फिर हैदराबाद। जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। और Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर भी रेगुलर बेसिस पर हम स्टैटिक और Current Affairs से संबंधित क्विज पोस्ट करते रहते हैं। Union Minister of Steel Jyotiraditya Scindia inaugurated India Steel 2023 in which city? केंद्रीय इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किस शहर में इंडिया स्टील 2023 का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा मुंबई। आपको जानना चाहिए, Union Ministry of Steel, Department of Commerce, Union Ministry of Commerce and Industry और Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry FICCI के साथ मिलकर 19 से 21 अप्रैल के बीच में इंडिया स्टील 2023, जो कि एक कॉन्फ्रेंस है, इंटरनेशनल एग्जीबिशन है स्टील इंडस्ट्री से संबंधित, इसको ऑर्गेनाइज कर रहा है। किस जगह? मुंबई एग्जीबिशन सेंटर, गोरेगांव, मुंबई में। आपको जानना चाहिए ज्योतिरादित्य एम सिंधिया, जो कि Union Minister of Civil Aviation and Steel हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, इन्होंने इस इवेंट को इनोग्रेट किया है। आपको जानना चाहिए इस इवेंट का मकसद है जो भी स्टील इंडस्ट्री लीडर्स हैं, पॉलिसी मेकर्स हैं एंड एक्सपर्ट्स हैं, उनको एक मंच पर लाना और स्टील इंडस्ट्री संबंधी जो भी डेवलपमेंट्स हैं, चैलेंजेस हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उनके बारे में डिस्कस करना। इस कॉन्फ्रेंस के लिए स्टेट पार्टनर्स हैं झारखंड एंड उड़ीसा और होस्ट तो इसको महाराष्ट्र कर ही रहा है।
The hundred meeting under India's G twenty presidency held in which city? Bharat की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत सौवीं बैठक किस शहर में आयोजित हुई है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा वाराणसी। आपको जानना चाहिए भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत सौवीं जी ट्वेंटी मीटिंग हाल ही में वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुई है। कौन सी मीटिंग रही है? Meeting of agriculture chief scientist on sustainable agriculture and food system for healthy people and planet. General doctor V K Singh retired, जो कि union minister of state for civil aviation and road transport and highways है, इन्होंने इस मीटिंग को इनोग्रेट किया है। आपको जानना चाहिए इस मीटिंग में जो भी लोगों ने पार्टिसिपेट किया उन्होंने यूनैनिमसली यानी कि सर्वसम्मति से सहमत हुए हैं कि जो मिलेट इनिशिएटिव है महर्षि, इसको लॉन्च किया जाएगा। ये इंडिया द्वारा प्रपोज किया गया है, मिलेट से संबंधित है। महर्षि का मतलब है millets and other ancient grains international research initiative. इसका secretariat Indian Institute of Millets Research Hyderabad में लोकेट रहेगा। World Liver Day is observed annually on which day? विश्व लीवर दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है अप्रैल 19। आपको जानना चाहिए वर्ल्ड लीवर डे ये हर साल 19 अप्रैल को मनाया जाता है और इस बार 2023 में इसका थीम रहा be vigilant, do regular liver checkups, fatty liver can affect anyone. Which has become the country's first commercial bank to connect with the Bharat Bill Payment System B B P S and deliver bill payment services via video banking? कौन सा भारत बिल भुगतान प्रणाली से जुड़ने और वीडियो बैंकिंग के माध्यम से बिल भुगतान सेवाएं प्रदान करने वाला देश का पहला वाणिज्यिक बैंक बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है A U small finance bank. आपको जानना चाहिए A U small finance bank ये इंडिया का फर्स्ट कमर्शियल बैंक बन गया है जो Bharat bill payments system B B P S से कनेक्ट हुआ है और साथ ही वीडियो बैंकिंग के जरिए बिल पेमेंट सर्विसेज दे रहा है। अब कस्टमर्स इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करके अपने बिल्स पे कर सकते हैं ब्रांच में जाए बिना, खास करके सीनियर पर्सन्स के लिए काफ़ी इफेक्टिव है। A U small finance bank की बात करें, हेडक्वार्टर्स जयपुर राजस्थान में है। टैगलाइन है चलो आगे बढ़ें। M D and C E O Sanjay Agarwal हैं। Which ministry is responsible for the Saathi portal and mobile app? Saathi portal और मोबाइल ऐप किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा ministry of agriculture and farmers welfare.
आपको जानना चाहिए Union Agriculture and Farmers Welfare Minister Narendra Singh Tomar, इन्होंने Saathi portal and mobile app launch किया है। साथी का मतलब है seed traceability, authentication and holistic inventory. जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, एक सेंट्रलाइज्ड ऑनलाइन सिस्टम है जिसके तहत सीड ट्रेसेबिलिटी, सीड की ऑथेंटिकेशन और इन्वेंट्री का पता लगाया जा सकता है, ताकि जो इस तरह के चैलेंजेस रहते हैं ना, सीड प्रोडक्शन संबंधित, क्वालिटी से संबंधित, सर्टिफिकेशन संबंधित, इस तरह के चैलेंजेस से निपटा जा सके। तो सीड किस सोर्स से आ रहा है वो भी यहाँ पर पता चल जाएगा, उसकी क्वालिटी कितनी अच्छी है उसके बारे में मालूम चल जाएगा। इस पोर्टल और ऐप को डेवलप किया गया है एनआईसी द्वारा, Union Ministry of Agriculture and Farmers Welfare के साथ मिलकर। किस थीम पर आधारित है ये पोर्टल या ऐप? उत्तम बीज समृद्ध किसान। What is the संगठन से समृद्धि कैंपेन? संगठन से समृद्धि अभियान क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, पढ़ देता हूँ। A campaign to provide housing to rural families, a campaign to promote education in rural areas, a campaign to promote health care in rural areas, या फिर a campaign to empower marginalised rural households through self help groups. जी हाँ, सही आंसर ऑप्शन डी ही है। आपको जानना चाहिए rural development minister Giriraj Singh ने संगठन से समृद्धि कैंपेन लॉन्च किया है। इसका मकसद है जो मार्जिनलाइज्ड रूरल हाउस होल्ड्स हैं उनको एम्पावर करना। किस तरह से? जो भी एलिजिबल रूरल वुमेन हैं उनको सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के दायरे में लाना। तो गवर्नमेंट का मकसद ये है कि फ़िलहाल जो नौ करोड़ महिलाएं हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के दायरे में आती हैं वो बढ़ाकर दस करोड़ महिलाएं की जाएं। What is the total cost of the National Quantum Mission approved by the Union Cabinet? केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित राष्ट्रीय क्वांटम मिशन की कुल लागत कितनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, छः हज़ार तीन दशमलव छः पाँच करोड़ रुपीस। देखिए, यूनियन कैबिनेट ने नेशनल क्वांटम मिशन एन क्यू एम को अप्रूव किया है। कितनी कॉस्ट से? छः हज़ार तीन दशमलव छः पाँच करोड़ रुपए की इसकी आउटले है। कितने टाइम ड्यूरेशन के लिए? दो हज़ार तीस चौबीस से दो हज़ार तीस इकतीस तक के लिए, ये आप याद रखिएगा। तो इसका मकसद है जो देश में scientific and industrial research and development है उसको स्केल अप करना है ना, उसको और आगे बढ़ाना, और साथ ही देश में क्वांटम टेक्नोलॉजी के फील्ड में इनोवेशन को, इनोवेशन इकोसिस्टम को बढ़ावा देना, क्रिएट करना। तो जैसा कि इसमें लिखा है, the new mission targets developing intermediate scale quantum computers with fifty to one thousand physical qubits in eight years in various platforms like superconducting and photonic technology.
फोर थीमेटिक हब्स भी इसमें सेटअप किए जाएंगे जो भी हमारे देश के top academic and national research and development institutes हैं। यहाँ पर किन डोमेन्स पर आधारित रहेंगे? Quantum computing, quantum communication, quantum sensing and metrology and quantum materials and devices. And the hubs which will focus on generation of new knowledge through basic and applied research as well as promote research and development in areas that are mandated to them. What is Taifa 1? Taifa 1 क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है Kenya's first earth observation satellite. आपको जानना चाहिए हाल ही में केन्या की फर्स्ट अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जिसका नाम ताइफा 1 है, इसको स्पेस में लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? स्पेस एक्स के फाल्कन 9 रॉकेट की मदद से। कहाँ से? Vandenberg space force base, California. आपको बता दें इस सैटेलाइट को डेवलप और डिज़ाइन केन्या के द्वारा ही किया गया है, लेकिन मैन्युफैक्चर किया गया एंड्यूरोसेट बुल्गारिया में। How many kilometres of digital highways are NHAI planning to create by fiscal 2024-25? NHAI वित्त वर्ष 2024-25 तक कितने किलोमीटर के डिजिटल हाईवे बनाने की योजना बना रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, अराउंड 10,000 किलोमीटर। देखिए national highway authority of India ये 10,000 किलोमीटर के ऑप्टिक फाइबर केबल्स बिछाने की बात कर रहा है फिस्कल ईयर 2024-25 तक। आपको बता दें national highways logistics management limited NHLML ये NHAI का एक स्पेशल पर्पस व्हीकल है, ये इस डिजिटल हाईवे प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करेगा। तो इसमें क्या है, जो नेशनल हाईवेज़ हैं उनके दोनों साइड में जो OFC infrastructure है, ऑप्टिकल फाइबर केबल्स, इनको बिछाया जाएगा ताकि अच्छी कनेक्टिविटी प्रोवाइड हो सके और 5G में भी काफ़ी मदद ये देगा। और लगभग 1367 किलोमीटर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे और 512 किलोमीटर हैदराबाद बेंगलुरु कॉरिडोर, इनको आइडेंटिफाई किया गया है पायलट बेसिस पर, इनको डिजिटल हाईवे बनाया जाएगा। Andrey Rublev beat Denmark's Holger Rune to win his first Masters 1000 title in Monte Carlo. Rublev belongs to which country? Andrey Rublev ने मोंटे कार्लो में अपना पहला मास्टर्स 1000 खिताब जीतने के लिए डेनमार्क के होलगर रून को हराया है। रुबलेव किस देश से संबंधित हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रशिया। आपको जानना चाहिए रशिया के हैं एंड्रे रुबलेव, इन्होंने डेनमार्क के होलगर रून को हराकर अपना पहला मास्टर्स 1000 टाइटल जीता है मोंटे कार्लो में। डबल्स विनर्स की बात करें तो क्रोएशिया के इवान दोडिक और यूनाइटेड स्टेट्स के ऑस्टिन क्रासिसिक ने ये टाइटल जीता है डबल्स में। आपको बता दें ये जो चैंपियनशिप हुई है Monte Carlo country club France में हुई है। मोंटे कार्लो एक जगह भी है मोनाको में, ठीक है, लेकिन ये फ्रांस की बात करिए जो कंट्री क्लब है ये फ्रांस में है।
Who is the Indian swimmer who won 5 gold medals at the Malaysian Invitational Age Group Championships 2023? Malaysian Invitational Age Group Championship 2023 में 5 स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय तैराक कौन है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है वेदांत माधवन। तो देखिए इंडियन स्विमर वेदांत माधवन जो एक्टर हैं आर माधवन, उनके सन हैं ये। इन्होंने हाल ही में 5 गोल्ड मेडल्स जीते हैं स्विमिंग में। किस जगह? Malaysian Invitational Age Group Championships 2023 जो कि कुआलालंपुर में हुई है। तो 50 metre, 100 metre, 200 metre, 400 metre and 1500 metre categories में इन्होंने गोल्ड मेडल्स जीते हैं। क्वेश्चन आ जाता है कि वेदांत माधवन किससे, किस से संबंधित है, किस स्पोर्ट से संबंधित हैं, क्योंकि इससे पहले भी 2-3 सालों से जीतते आ रहे हैं जो लोअर एज कैटेगरी के टूर्नामेंट्स होते हैं उनको। How much loan will the Asian Development Bank provide to Bangladesh for rehabilitation and reconstruction efforts in the northeastern part of the country? एशियाई विकास बैंक देश के पूर्वोत्तर भाग में पुनर्वास और पुनर्निर्माण के प्रयासों के लिए बांग्लादेश को कितना ऋण प्रदान करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है 230 मिलियन यूएस डॉलर। देखिए ज़रूरी नहीं है कि आपसे एग्जाम में क्वेश्चन एशियन डेवलपमेंट बैंक या वर्ल्ड बैंक से संबंधित जो हो वो भारत को ही लोन देने से संबंधित हो, आस पड़ोसी कंट्रीज से भी संबंधित आ जाता है, खास करके SSC वाले पूछ लेते हैं भारत से के जो आसपास की कंट्रीज हैं उनसे संबंधित जो ऐसी डेवलपमेंट्स होती हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। देखिए जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है ये 230 मिलियन यूएस डॉलर का लोन प्रोवाइड कराएगा बांग्लादेश को। बांग्लादेश में काफ़ी डिवास्टेटिंग फ्लड्स आई थी मई से जून 2022 के बीच में, जो बांग्लादेश का नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पर, तो रिहेबिलिटेशन और रिकंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स वहाँ पर चल रहे हैं, उनका कार्य चल रहा है, उसी की मदद के लिए 230 मिलियन यूएस डॉलर प्रोवाइड कराएगा एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसके लिए ढाका में एक एमओयू साइन भी हुआ है, एग्रीमेंट साइन भी हुआ है। Name the Indian para badminton player who won 2 gold medals at the Brazil Para Badminton International 2023। Brazil Para Badminton International 2023 में 2 स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी का नाम बताएं। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है नित्या श्री सुमति सिवन। इंग्लिश में जो क्वेश्चन है नेम द है ये, ठीक है, इस नहीं है, name the Indian para badminton player. देखिए इंडिया की नित्या श्री सुमति सिवन, इन्होंने 2 गोल्ड मेडल्स जीते हैं Brazil para badminton international competition में। तो एक तो इन्होंने जो women singles S H six category है इसके फाइनल को जीतकर गोल्ड मेडल पाया है पेरू की गियोलियाना पोवेदा फ्लोर्स को इन्होंने हराया है। दूसरा जो गोल्ड मेडल है वो इन्होंने मिक्स डबल्स खेला एच एस सिक्स में शिवराजन सुलाईमलाई के साथ जोड़ी बनाकर और इन्होंने हांगकांग के प्लेयर्स को हराया है। साथ ही Tokyo Paralympic Paralympic champion Pramod Bhagat और सुकांत कदम, इन्होंने भी गोल्ड मेडल्स जीते हैं मेंस डबल कैटेगरी में। प्रमोद भगत भी याद रखिएगा बैडमिंटन से संबंधित है, पैरा बैडमिंटन प्लेयर हैं, एग्जाम में पहले भी पूछे जा चुके हैं। Which state has bagged the national award for the best implementation of Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana in the country? देश में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के सर्वोत्तम कार्यान्वयन के लिए किस राज्य को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा कर्नाटक। आपको जानना चाहिए पहली बार कर्नाटक ने नेशनल अवार्ड जीता है, किस लिए? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की बेस्ट इम्प्लीमेंटेशन के लिए। आपको बता दें जो अथॉरिटीज़ की माने तो खरीफ सीज़न 2021 एंड 2022 के बीच में राज्य ने, कर्नाटक राज्य ने जो फार्मर्स का इनरोलमेंट है इस स्कीम के तहत उसमें 47.74% की वृद्धि जो है दर्ज की है, जबकि जो एरिया कवर्ड है इस स्कीम के तहत उसमें भी 41.80% की वृद्धि दर्ज की है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की बात करते हैं, हम सभी जानते हैं इसको Ministry of Agriculture and Farmers Welfare द्वारा लॉन्च किया गया था खरीफ 2016 सीजन से। कर्नाटक की बात करते हैं, चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई हैं, कैपिटल बेंगलुरु है, गवर्नर थावरचंद गहलोत हैं। How much has India contributed to the UN Women United Nations entity for gender equality and the empowerment of women? Bharat ने संयुक्त राष्ट्र महिला लैंगिक समानता और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए संयुक्त राष्ट्र इकाई में कितना योगदान दिया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन डी है फाइव लाख यूएस डॉलर। देखिए भारत ने फाइव लाख यूएस डॉलर का कंट्रीब्यूशन किया है UN Women United Nations entity for gender equality and the empowerment of women में। आप सभी जानते हैं यूनाइटेड नेशंस में भारत की जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है ये रुचिरा काम्बोज हैं, इन्होंने ही ये चेक हैंड ओवर किया है इस एजेंसी को। Who has been appointed Chief Executive Officer and Managing Director of Tata Electronics Private Limited? Tata Electronics Private Limited का मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा रणधीर ठाकुर। आपको जानना चाहिए former Intel Foundry Services president Randhir Thakur in Tata Electronics Private Limited का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि सीईओ एंड मैनेजिंग डायरेक्टर यानी कि एमडी नियुक्त किया गया है। टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट लिमिटेड की स्थापना साल 2020 में ही हुई थी as a green field venture.
Which organization said that India had violated global trading rules in a dispute with the European Union, Japan and Taiwan? किस ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि भारत ने यूरोपीय संघ, जापान और ताइवान के साथ विवाद में वैश्विक व्यापार नियमों का उल्लंघन किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। आपको जानना चाहिए हाल ही में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के एक पैनल ने ये कहा है कि भारत ने ग्लोबल ट्रेडिंग रूल्स को वायलेट किया है, उनका उल्लंघन किया है, जो इसके यूरोपियन यूनियन, जापान और ताइवान के साथ जो डिस्प्यूट चल रहा है आईटी प्रोडक्ट्स पर इंपोर्ट ड्यूटीज़ से संबंधित, उसी के तहत इसने ट्रेडिंग रूल्स, जो ग्लोबल ट्रेडिंग रूल्स हैं, उनको वायलेट किया है। आपको बता दें साल 2019 में यूरोपियन यूनियन ने भारत द्वारा जो इंपोर्ट ड्यूटीज़ लगाई जा रही थी साढ़े सात से बीस प्रतिशत के बीच में आईटी प्रोडक्ट्स पर, तो उसको चैलेंज किया था, है ना। जैसे मोबाइल फ़ोन्स या फिर इसके कंपोनेंट्स पर जो इंपोर्ट ड्यूटीज़ लगाई रही थी उनको चैलेंज किया था। इसी तरह का चैलेंज जापान और ताइवान द्वारा भी किया गया था। अच्छा, आपको ये जानना चाहिए इंपोर्ट ड्यूटी क्यों लगाता है कोई देश? जैसे भारत इंपोर्ट ड्यूटी क्यों लगाएगा? मान लीजिए चाइना से कोई सामान आ रहा है और वो काफ़ी चीप है, बहुत सस्ते दाम में आ रहा है, तो भारत में जब वो आएगा तो भारत की इंडस्ट्री तो बिल्कुल ख़त्म ही हो जाएगी। भारत के व्यापारी भी, भारत में भी उस चीज़ का प्रोडक्शन हो रहा है लेकिन वो महंगा है, है ना, चाइना से काफ़ी सस्ता आ रहा है, तो, तो भारत क्या करेगा, उस पर इंपोर्ट ड्यूटी लगाएगा, एक तरह की कस्टम ड्यूटी लगाएगा और उसका रेट बढ़ जाएगा। ठीक है, अब उसका जब रेट बढ़ जाएगा, जो हम बाहर से सामान ला रहे हैं उस पर हमने ड्यूटी लगाई, ठीक है, उसका प्राइस थोड़ा हाइक हो गया, तो जब उसका प्राइस हाइक हो जाएगा तो हमारे यहाँ ऑब्वियस सी बात है उसकी डिमांड कम हो जाएगी, डिमांड कम हो जाएगी तो उसका इंपोर्ट भी कम हो जाएगा। उससे क्या होगा, जो हमारी लोकल इंडस्ट्री है उनको बढ़ावा मिलेगा। तो इंपोर्ट ड्यूटीज़ इस तरह से लगाई जाती हैं। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है इस तरह की प्रैक्टिसेस को कहता है कि इस तरह की प्रैक्टिसेस कमी हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है, फ्री ट्रेड रहना चाहिए। आपको बता दें 2021 में यूरोपियन यूनियन इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर था और अभी हाल ही में हमने पढ़ा था कि 2022-23 में यूएई हमारा लार्ज, थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर रहा है 76.16 बिलियन यूएस डॉलर के साथ। तो आई होप आप इंपोर्ट ड्यूटी समझ गए होंगे क्यों लगाई जाती है, क्या इसका मकसद रहता है। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर अब हम देखने वाले हैं। Juba is the capital of which country? South Sudan. Who has assumed charge as controller of personnel services in Indian Navy? Vice Admiral Krishna Swaminathan. Which country will provide financial assistance for Pakistan's Mohmand multipurpose dam project? Saudi Arab. Which state government declared Vinayak Damodar Savarkar's birth anniversary as Swatantrata Veer Gaurav Din? Maharashtra. The government of India aims to achieve nearly 9% share of electricity generation from nuclear sources by the year 2047. आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस अब हम देखेंगे। Who was sworn in as Nepal's new foreign minister? The Senkaku Islands dispute is between China and which other country?
In which country would you find Olkiluoto 3, the largest nuclear reactor in Europe? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Which schedule includes a list of central and state laws which cannot be challenged in court? ये भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जरूर आंसर कीजिएगा। Which which former freedom fighter and union education minister was deleted from a revised political science text book published by the NCERT? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप इसमें पार्टिसिपेट करें। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का इस सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.